हेलो फ्रेंज तो आज है साटेड़े की शाम और हम सारे लोग सारे फ्रेंज निकल चुके हैं एक जर्नी पे एक कहां जा रहे हैं हम लोग आधी होगी ठीक है इशा फाउंडेशन बैंगलोर हम लोग एक जगह है वैसे तो कोईमिटूर में काफी फेमस है आधी होगी लेकिन अब बैंगलोर में भी बन चुका है तो मैं फर्स टाइम जा रही हूं इनके साथ क्योंकि यह लोग अपना पहला एक्सपीरियंस ले चुके है तो नाविगेशन में हम लोग को कोई प्राब्लम नहीं होगी तो अभी हम लोग सब साथ में मिलके आज प्लान किये कि वहां ज कि अब लुके है तो तो में आज कर दैंगूज ईग्वार कोई नहीं होगी कि अबहा है तो हम लोग देसे कोई वह अबदोल अबिटर पालन कि उलते ऐखा है धर्स बालन कि दिल्सियों तो झालन कि अधिया थर्स भालन कि वह दोग्ड़िगदद़ उसे छोग है तो तो यह गाड़ी हो गई पार्क और बहुत अंग अंदर आ गए हम लोग पूरा जंगल जंगल एरिया है और लग रहा है कि पूरी दुनिया यहीं पर आई हुई है और यह देखिए जै हो शिव शम्बू तो बहुत दूल दूल बड़े रास्ते हैं हम लोग पहुँच चुके हैं यहाँ पे सब लोग वीडियो फोटो शूट बहुत सारे लोग आये हैं लोकेशन है तो बड़ा अच्छा लेकिन मेन पार्किंग से हम लोग काफी दूर आ गए और देखें पहाड़ी पहाड़ नजर आ रहे हैं यहाँ पे व्यू तो बड़ा शांदार है बहुत सुन्दर लग रहा है और पीछे हर हर महादेव तो आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूँ कि जिस आदी योगी के बारे में आपने सुना है जो कि सबसे ज़ादा मशहूर कोईंबटूर में है अब वो बैंगलोर में भी बन चुका है यहाँ चिक्का बलापुर जिले डिस्ट्रिक एरिया के नंदी हिल्स एरिया में यह बना हुआ है अगर आप भोगा नंदिश्वारा टेंपल जानते हैं तो उस टेंपल से भी 20 किलो मेटर और बैंगलोर से 60 किलो मेटर आपको डिस्टेंस बढ़ता है यहाँ इशा फांडेशन आदी योगी का जो डिस्टेंस है और बिलकुल बीच यो बीच प्रकृत की गोद में सौ एकड की एरिया में यह फैला हुआ है तो हम लोग पहुंच गए अपने डेस्टिनेशन पर और बहुत ही मौसम भी बहुत अच्छा अच्छी हवा भी लग रही है और यह गोदी से उतरने का विल्कुल नाम ही नहीं ले रहा है मेरे ख्याल से साइटिते बहुत ही खुबसूरत आफकरिती बनी हुई है इतना खुबसूरत लग रहा है बहुत लोग आए हुए यहां पर नंदी का भी है यहां पर लोग जूते वगरा चपल वगरा उतार के फिर अंदर जा रहे है अभी तो हम लोग बाहर के कैंबस में ही है तो महादेव की प्रतिमा के ठीक सामने नंदी भगवान जी विराजमान है और बहुत ही लोग है मेरा पहला एक्सपिरियंस पहला अनुभा जो है बहु सुन्दर और शांदार बड़ी सी 112 फूट की प्रतिमा जो देखने से लगता है कि बिल्कुल महादेव जी जो हैं बिल्कुल साधना में लीन है ऐसा आपको देखके प्रतित होगा और अभी तो रात का जो लाइट एंड शाउन सो होता है वो अभी शुरू तो नहीं हुआ जहां तक मैंने सुना है कि वो भी बहुत ही शांदार होता है आपको देखके वीडियो से जादा अगर आप यहां आकर इसका लाइव एक्सपिरियंस लो तो आपको और भी जादा अच्छा लगेगा ऐसा मेरा कहना है और एक बार तो मैं जरूर कहूंगी कि एक बार आप य अब भील्ड है किते सारे लोग आए हुए हैं बहुत सारे लोग वीडियो ले रहे हैं फोटोज ले रहे हैं बहुत अच्छा बहुत अच्छा मॉल है और सबसे फ्रण्ट में तो नंदी भगवान जी की मूर्ती है और इस तरह से देखिए कि बहुत बड़ा कैंपस है अभी कुछ दिर में शायद लाइट एंड शाउंस ओभी शुरू हो जाएगा तो मेरा तो यहां आज का पहला एक्सपीरियेंस है फर्स्ट टाइम आई हूँ लेकिन बहुत अच्छा लगा मुझे यहां आके अब अच्छा खासा वीडियो लेने के बाद कुछ दिर में बैठूंगी झाली वीडिक्यो Time के शर्ष्ग झाली खासा मुझे कना सुछ को शीडियों की शर्राओन ड्र टे सब्से च्छादियों तैशा nhấtी घ्कामि!!! Werel दॉत प्र्साद एके लेके कि तेचे में बंगयों औराओन किवक्र द्यों झाल झाल तो अभी तो फिलाल मैं यहां बैठ गई हूँ जैसे कि बाकी लोग यहां पे बैठे हुए सीडियों पे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है और जैसे जैसे मतलब शाम होती जा रही है न वैसे वैसे और देखे भीड बढ़ती जा रही है और अंदर भी फल फूल मिल रहे हैं ताकी अंदर पुजा हो सके। यह अंदर कुछ परिक्रमा कर रहा है। मैं अभी बाहर के campus में ही हूँ और भ्रमण कर रही हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है बाहर तो आप सबसे भी कहना चाहूंगी तो must visit place है तो एक बार आप आके यहाँ पे बैंगलोर इशा फाउंडेशन आधी योगी आके जरूर विजिट करें बहुत ही मन को बहुत अच्छा लगेगा आप लोगों को तो जैसा कि दिख रहा है कितने सारे public आ गया है यह सवार है गोदी में कोई बात नहीं देखे कितना बहुत गजब की भीडो रखी है अभी अभी सोच रहे हम लोग कुछ थोड़ा बहुत खा ले तो अभी लाइट अंसों में थोड़ा टाइम है तो मिस्टर अनुभा को लगी है भूख यहां पर जो कंट्रोल में नहीं है तो चलना कुछ खाने पीने हैं अभी हम लोग जा रहे हैं थोड़ा देखे हलका फुलका कुछ स्नैक्स हो जाए उसके बाद आके यहां पर थोड जाएगा यहां पर पूरी पबलिक बैट गई है और आप कुछी मिंटों में शुरू हो जाएगा यहां पर लाइट एंड साउंड सो तो लेजर शो शुरू हो जाएगा तो बहुत पबलिक देखे पीछे क्था लेजर शुराय शीवर्शिवार् शुड़ा सुड़ु तो मया तक दो भाकाल रह योगेश्वर्पाल काल को की इस वालन तरे और बिन जोसे हैं 15,000 तो데 के ऩो है खीड है वहां बादान थी हामया disturbance ले ने वंन्हों उटारो। अजयूलाबी कर दोल प्रेशीं के लगेंजितों कि रुिरीडिकिन अत्रथेंटी ओजिए एकसिया रेंशीटेशी विस्चाल टो अजिए विन सैंगा ए सकता है लागि भी जोसि टारे लोगिए झाल लागिए। झाल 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 प्रेशय मेः रिप दिए जो प्रिज्ट अजिए ।िए नग्ट प्रेश लुगाइश् जूजँ मेः प्रेशान जाना जुगाइश् जिए लुगाइश् जुगाइश् उजगाईश् लूबारियों तो फ्रेश्ट कर दो कर दो कर दो कर दो Allah Yogi thought her and made her a part of himself and hence he is the Pandanaria the ideal man where one half of him is a woman झाल झाल seeing the splendor of this magnificent union ghana's his constant companions asked what about us Madhyugi said just drink of me which drove them into intoxicated raptures महा देवाय नहाँ The Seven Sages, the Sapta Rishis and all the sacred signs of yoga in all its forms to human habitations across the planet which turned into crucibles of civilization. The Seven Sages, the Sapta Rishis and all the sacred signs of yoga in all its forms to human habitations across the planet. The Seven Sages, the Sapta Rishis and all the sacred signs of yoga in all its forms to human habitations across the planet. जोगन्हे बदेओ आपना विओ दी, और भतफो, हमुश हुआ है This spectacular being is not of the past but the future of humanity. to move humanity from hallucinations of ups and downs to nameless ecstasies of one's interiority. yoga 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 shmuraya bhuta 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 shmuraya kala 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 shmuraya shiva shiva sarveshmuraya कि अपन्स एगाँ अवार्फ ऐ फिल्ग वार्फ बार्फ ले वुटन्वेयरा वुट्री आटी है टुट। अव्यान जो ग्रावां जबार्फ लुटन्वेयरा व्यान वो आंक पुच्चे आंक वी जो रेचे आंक! तो यहां का जो लेजर थो था वह हुआ उसका समापन हो गया और अभी भी बहुत भीड़ है दर आप लोग देख सकते हैं प्रशाद के लिए बहुत भीड़ लगी हुई है बहुत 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 लोग आए हुए है लेकिन आप हम लोग जो है यहां से निकल रहे हैं तो उमीद है कि आज का जो है इशा फांडेशन का यह इशा फांडेशन का यह आदी योगी का वीडियो आप लोग को जरूर पसंद आया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले विचिस प्रियांका व्लॉगर अब आपको मिलेंगे अ आपने नेक्स व्लॉग में तिल देन टाटा बाई बाई और टेक केर